नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना मोबाइल फोन यूज़ करके हाइपर लाप्स या टाइम लाप्स कैसे बना सकते हैं तो देखिए दो चीज़े होती है सबसे पहले जो मैं आपको डिसकस करना चाहता हूँ आप लोगों से एक होता है ऐपर लाप्स दूसरा होता है टाइम लाप्स अब कई चीजों में हम लोग ये कंफूजन हो जाता है हमको की हाइपर लाप्स और टाइम लाप्स में क्या करता है कौन सा फोन यूज कर रहे है कौन सा मैनुफेक्ट्र क्या क्या फीचर्स किस प्राइस ब्राकेट में किस फोन में देना चाहता है तो M31S में for example hyperlapse है time-lapse का मोड नहीं है मुझे personally इतना फरत नहीं पड़ता है but just because you should know मैं चाहता हूं कि आप लोगों को difference बताओ so that आगे जाके कभी आपको time-lapse या hyperlapse में से choose करना पड़े तो आपको पता हो कि कौन से moment में कौन से frame में कौन से video में आप क्या डालना चाहते है time-lapse होता क्या है time-lapse में एक camera कई सारे images different different time frames में लेता रहता है for example every two seconds I'll set up my camera to take one shot तो उसी चीज़ को अगर मैं एक घंटे तक 60 minute तक दो-दो images लेता रहूं उन दो-दो images को जब वो जोड़ेगा एक साथ तो एक time चलते हुए दिखता यूनो अगर for example मैं sunset shoot कर रहा हूं और मैं 4-4-5 बचे से लेके साड़े साथ साथ बचे तक दो घंटे मैं every two seconds या every three seconds depending on my choice मैं images लगा देता हूं automatically shutter click होता रहता है और दो-धाई गंटे में at least लगा लीजिए 200-200 images for example click हो जाते हैं उसको मेरे पास दो option है या तो मैं post production software में PC में या mobile में ले जाके मैं time lapse create करूँ या phones में या कई DSLR में आजकल already time lapse mode आता है जो की final video आपको produce करके देता है आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको just video उठाके अपने usage में social media में या कहीं पे भी डाल सकते हैं अब hyperlapse क्या होता है hyperlapse is nothing really but a moving time lapse for example अगर मैं गाड़ी चला रहा हूं और मेरे को पूरा movement दिखाना है traffic का या मैं कहां जा रहा हूं अपने perspective से मुझे किसी को दिखाना है तो मैं hyperlapse use कर सकता हूं यूस तो मैं time lapse भी कर सकता हूं but movement यहां पर आ जाती है वहां पर hyperlapse functions better because hyperlapse becomes much more smoother the video becomes much more smoother if you are using hyperlapse to m31s में hyperlapse mode है मैं दिखा देता हूं कि hyperlapse mode आप किस तरह से access कर सकते हैं और hyperlapse mode use करके आप किस तरह की videos produce कर सकते हैं सबसे पहले आपको of course जाना पड़ेगा अपने कैमरा एप में हाइपर लाप्स को टैप कर दीजिए एक बार इसमें आपको काफी सारे options उपर मिल जाएंगे अगर आप उपर देखे top right में तो right now it shows 16x यह x क्या होता है अब यह x होता है दोस्तों कि कितना time frame आपका जो है fast चलेगा for example two times four times eight times 16 times 30 times of different different x का मतलब होता है x is equal to time frame अब वो time कितना fast चलेगा वो डिपेंड करता है कि आप क्या shoot कर रहे है for example अगर यहां पर मैं देखो 16x में लिखा हुआ है good for recording moving clouds across the sky इसी को अगर मैं 4x में ले लूँ तो यह दिखाता है good for recording people different different modes में different different चीज़ 8x is for recording traffic 32x is for recording people walking by and 64x कि सबसे fast है good for recording sunrises and sunsets आप इसको auto में भी छोड़ सकते हैं जो कि automatically any scene को detect करेगा कि उसमें क्या speed चाहिए और उस हिसाब से आपको बता देगा या rather record कर लेगा automatically मैं generally automatically मैं छोड़ना पसंद नहीं करता हूँ because मुझे पता है मैं क्या shoot कर रहा हूँ उस हिसाब से मैं खुद अपनी speed चूज़ करना चाहता हूँ तो आप लोग भी अगर hyperlapse शूट करते हैं तो अपने हिसाब से अपना speed चूज़ कीजिए सब कुछ यहां बता दिया गया है अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने एक दो hyperlapses already shoot किये हैं यह एक hyperlapse मैंने shoot किया इसको मैं play कर दूँगा और देखते हैं कि क्या हो रहा है इसमें basically traffic move हो रहा है और मैंने पूरा hyperlapse शूट किया है 64X में although sunrise sunset के लिए बोला गया है बट मैंने इसको traffic में भी शूट किया है यह काफी अच्छा आया है अब फ्रेमिंग पर मच जाई है overall एक feel देखिए कि hyperlapse होता क्या है once the frame starts to move I will start recording a hyperlapse यह एक हो गया दूसरी चीज मैंने यह रख दिया था गाड़ी के छट के ऊपर और मैं आपको दिखाऊंगा कि sky की movement जो है clouds की movement वो मैंने record करने की कोशिश की है 32X में वो मेरे उपर है मेरे ही choice है मैं और भी fast जा सकता था बट मुझे लगा 32X is good enough for the kind of movement that I wanted in a frame तीसरी चीज तीसरा मैंने time-lapse यह hyperlapse शूट किया था रात को मैंने यह नीचे रख दिया था phone और लोग यह traffic जब move कर रहा है तो यह hyperlapse बना रहा है इसको मैं time-lapse mode में भी शूट कर सकता था अगर आपके phone में optical image stabilization है तो बहुत ही अच्छी चीज है optical image stabilization नहीं है अगर EIS है EIS on करने का option है electronic image stabilization on करने का option है तो मैं कहूंगा कि आप वो on कर लीजिए because उस तरह क्या होगा कि आपका जो है footage और ज़्यादा stable आने वाला है M31S में optical image stabilization नहीं है unfortunately वो ज़्यादा मेहंगे phone cameras में आते है image stabilization electronic है बट hyperlapse में अब electronic image stabilization on नहीं कर सकते हैं वो option जो है grayed out है तो वो एक negative point में कहूंगा कि electronic image stabilization अगर on करने का मौका देता Samsung इस वाले phone में it would have been even better time-lapse भी नहीं है जो कि एक और negative point है because hyperlapse is fine but कई मौकों पर ऐसा होता है कि मुझे time-lapse चाहिए होता है hyperlapse ना use करके because hyperlapse movement के लिए बहुत अच्छा है पर अगर आप still कुछ shoot कर रहे है sunrise sunset तो time-lapse works better तो difference hyperlapse और time-lapse का यही है time-lapse is the passage of time frame by frame photos लेके time-lapse का जो software के थूरू join कर देके एक video बना देता है phone या camera जिसमें भी आप shoot कर रहे है वो final video time-lapse कहलाती है hyperlapse आप कभ यूज करेंगे hyperlapse तब यूज करेंगे अगर आप movement दिखाना चाहते हैं for example traffic में अगर आप move कर रहे है या गाड़ी में आप कहीं drive कर रहे है और गाड़ी के dashboard में आपने phone camera रखा हुआ है और आप movement दिखाना चाहते हैं तो आप hyperlapse चूज कर सकते हैं उसको आटो में छोड सकते हैं शुरुआत करने में आप आटो में छोड सकते हैं बट जेनरली eventually मैं यही कहूँगा कि आटो में ना चोड के आप खुद अपनी speed अपना क्या shoot कर रहे हैं उस हिसाब से अपना speed चूज कीजिए x जो है that denotes time 2 times 4 times 16 times 32 times 64 times जो भी x आप चूज करना चाहें आप चूज कर सकते हैं जब आप कोई भी x number चूज करते हैं उसके नीचे लिखा आ जाता है कि वो scene mode किस चीज के लिए best है तो उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हैं मैं यही कहता हूं कि explore कीजिए किसी भी चीज को auto में मच छोड़िए विकर्स auto में जब आप किसी भी चीज को छोड़ते हो तो camera के उपर तो छोड़ ही देते हो बट आप ग्यान जो है knowledge है वो प्राप्त करना भी छोड़ देते हो तो knowledge अगर आपको मिलनी चाहिए मुझे ऐस मज़ा आने वाला है आशा करता हूं कि यह वाले वीडियो आपको पसंद आई हो और hyperlapse और timelapse का difference आपको समझ में आया हो Instagram का link आ रहा है नीचे उस पे जाएए उसमें मैं काफी सारा content regularly share करता हूँ phone photography हो गया, DSLR photography हो गई, travel videos हो गई, travel related कुछ हो गया, daily photos हो गई phone से या editing की कुछ बात हो गई, सब मैं Instagram पे share करता हूँ और आप लोगों से ज़रूर connect करना चाहूँगा Instagram पे high कर दीजे एक बार आके या story पे reply कर दीजे कोई से भी मैं समझ जाऊँगा कि आप YouTube से आए हैं, इस channel से आए हैं Thank you so very much guys again, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का हाथ चोड़के कि आप लोग इतना प्यार, इतनी respect और इतना कुछ अच्छे अच्छे comments कर रहे हैं आगे और भी बहुत ही बड़ी बड़ी आ वीडियो जाने वाले हैं, promise है मेरा वाले